Hello students, welcome back physics corner, myself Mayank Bhardwaj. आज फ्लूइड मैकेनिक्स का लेक्चर नंबर सात लेके आए हैं। आज ऐसी डिवाइस के बारे में डिस्कस करेंगे जो प्रेशर का मेज़रमेंट करती हो, BAROMETER और MANOMETER। ठीक है, तो सबसे पहले BAROMETER देखते हैं कैस, कैसी होती है डिवाइस और ये कैसे प्रेशर का मेज़रमेंट करती है। तो BAROMETER, ठीक है, तो BAROMETER में क्या होता है, एक बीकर लेते हैं, ये आपके पास बीकर हो गया। ठीक है, इस बीकर में एक आपके पास ऐसी नली होगी, ये एक ट्यूब होगी, ऐसी ट्यूब होगी, ग्लास ट्यूब, ग्लास ट्यूब, ऐसी ट्यूब होगी। इसको पकड़कर इसमें डुबा देते हैं, इसमें भी इसमें डुबा देते हैं, अंगूठा लगा के डुबाते हैं, अपना जो अंगूठा होता है वो लगा के डुबाते हैं क्योंकि इसमें हवा नहीं भरनी चाहिए। तो इसमें जो एच जी है ये वो ऊपर तक भर जाएगा। ठीक है, कुछ पार्ट खाली रहेगा जो वैक्यूम होगा। ठीक है, तो स्पेशली इस, इस डिवाइस को क्यों यूज़ लेते हैं वो समझते हैं। To measure, to measure atmosphere pressure, atmospheric pressure, atmospheric pressure को हम जानने के लिए इस डिवाइस का यूज़ लेते हैं। ठीक है, एनी लिक्विड लिखें तो एक भाषा समझे तो एनी फ्लूइड लिख देते हैं। Any fluid can be used, used to determine atmosphere pressure, atmospheric pressure, atmospheric pressure.
But we have to, we have to used only mercury, mercury we have to, we have to used only mercury because इसके कारण है हायर डेंसिटी, हायर डेंसिटी। क्या कारण है? पहला हायर डेंसिटी, कितनी डेंसिटी? रो बराबर तेरह छः सौ के जी अपॉन मीटर क्यूब। ये आपके पास हायर डेंसिटी है, इसलिए हम इसको यूज़ लेते हैं, ठीक है। और दूसरा, अच्छी शाइनिंग है इसकी, अच्छा ये चमकता है तो क्या होगा, अच्छी शाइनिंग होती है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो भी फ्लूइड इसमें भरेगा हमारे मीटर से कितना हाइट तक गया वो पता चल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर शाइनिंग अच्छी हो जाएगी तो हमें पता चल जाएगा कि कितना फ्लूइड ऊपर तक गया है। अगर आप वाटर लोगे या फिर किसी अन्य लोगे, अन्य पदार्थ लोगे, सब्सटेंस लोगे, तो वहाँ पर ये कितनी हाइट तक गया है वो हमें पता नहीं चलेगा, ठीक है। और तीसरा, not vaporisation, not, not vaporisation यानी इसका वेपराइजेशन नहीं होता है, ये वाष्प, वाष्प बनकर उड़ता नहीं है। अगर इसको आप हीट देते हो तो ये वाष्प बढ़ के बन के उड़ता नहीं है, ठीक है। तो अगर कोई भी अन्य लिक्विड लोगे या फिर वाटर लोगे तो ये वाष्प बन के उड़ जाएगा। तो फिर हम इस प्रेशर का मेज़रमेंट कैसे करेंगे, एटमॉस्फेयर प्रेशर का मेज़रमेंट कैसे करेंगे, ये तीन मेन कारण रह जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हम इस प्रेशर का मेज़रमेंट करते हैं, दो पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ ले लेते हैं पी वन, यहाँ ले लेते हैं पी टू। ये ले लिया मैंने एक नंबर पॉइंट, ये ले लिया मैंने दो नंबर पॉइंट। तो वन और दो पर आपके पास क्या होगा, इन दोनों पे प्रेशर बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि सेम हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पर। क्या है आपके पास? सेम हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो यहाँ पर आपके पास प्रेशर बराबर होगा। तो पी वन बराबर पी टू, P1 पर केवल जो प्रेशर लग रहा है वो एटमॉस्फेयर प्रेशर लग रहा है पी नोट, ठीक है। तो यहाँ पर आप पी नोट लिखोगे। यहाँ पर जो प्रेशर लग रहा है, यहाँ वैक्यूम है तो कोई प्रेशर नहीं होगा, एटमॉस्फेयर और हाइट, ये हाइट एच तक चढ़ा है तो ये आपके पास rho G H, rho G H height के साथ जो प्रेशर बढ़ेगा रो जी एच हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रो जी एच, ठीक है। अब लिखें रो की, तो आपके पास क्या आ गया? पी नोट बराबर रो जी एच। रो क्या है आपके पास? Density, density of H G, density of H G, gravitational acceleration G और एच हाइट, कितनी हाइट तक चढ़ा है। अगर हम देखना चाहें कितनी हाइट तक चला है तो इसको सी लेवल पे देखेंगे। सी लेवल यानी समुद्र के पास ले जाएंगे इस डिवाइस को, जब ये कितना हाइट चढ़ा है वो हमें पता चलेगा। तो पी नोट बराबर डेंसिटी तेरह छः सौ इंटू जी की वैल्यू नौ पॉइंट आठ इंटू एच हाइट कितना चढ़ता है जीरो पॉइंट छिहत्तर, जीरो पॉइंट छिहत्तर हाइट चढ़ेगा, ठीक है। तो पी नोट आपके पास कैलकुलेशन करने पे आ जाएगा इंटू दस की पावर फाइव पास्कल या one point zero one into ten की power five newton upon metre square, ठीक है। और एक बात और, एक बात और समझते हैं यहाँ पर, और कई बार हम क्या लेते हैं यूज़ वो देखोगे कि एक बात और समझते हैं कि यहाँ पर जो कई बार हम वन एटमॉस्फेयर क्या लिख देते हैं, 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी। इसका क्या मीन होगा, कई बार लिख देते हैं। इसका ये मीन हो गया कि ये 76 सेंटीमीटर ऊपर चढ़ेगा जब हमारे पास वन एटमॉस्फेयर की परिभाषा आएगी, वन एटमॉस्फेयर की जब हमारे पास परिभाषा आएगी जब ये 76 सेंटीमीटर ऊपर चढ़ेगा। कितनी हाइट? 76 सेंटीमीटर ऊपर चढ़ेगा, ठीक है। तो आप इसको नोट कीजिए, एक बार फिर से समझ लीजिए। ये डिवाइस है, ये हमें एटमॉस्फेयर प्रेशर मेजरमेंट करने के लिए यूज़ होता है। जो आज का टॉपिक हमने लिया था प्रेशर मेजरमेंट, उसका पहला डिवाइस है प्रेशर मेजरमेंट, ठीक है। इसका पहला डिवाइस है बैरोमीटर, और इसमें हम एटमॉस्फेयर प्रेशर का मेजरमेंट करते हैं। और इसमें क्या डिटरमाइन करते हैं, इसमें कोई भी लिक्विड ले सकते हैं, बट हमें एक स्पेसिफिक लिक्विड लेना पड़ेगा। वो लिक्विड है अपने पास मरकरी, ठीक है। मरकरी क्यों लेते हैं, हायर डेंसिटी है, इसकी शाइनिंग अच्छी है, जहाँ पर शाइनिंग होगा वहाँ पर 76 हमें मिल जाएगा, जिससे हम वन एटमॉस्फेयर की कैलकुलेशन कर लेंगे। ये वाष्प नहीं बनाता है, नोट वेपराइजेशन, ये वाष्प नहीं बनाता है। तो यहाँ पर हम कितना होगा पी नोट वो ज्ञात करने के लिए इस एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले ली जहाँ पर प्रेशर सेम रहेगा, पी वन बराबर पी टू, यहाँ पर पी नोट, यहाँ पर वैक्यूम है तो यहाँ पर कोई भी प्रेशर होगा नहीं, तो रो जी एच यहाँ पर हाइट के साथ प्रेशर आ जाएगा। उसके बाद में सी लेवल पे देखा जाए तो तेरह छः सौ नौ पॉइंट आठ जी का मान और एच पॉइंट सेवन सिक्स, यानी इसको मीटर में चेंज कर लिया तो आपके पास ये एटमॉस्फेयर प्रेशर आ जाएगा। अब मैं इसे मिटोने जा रहा हूँ, अगले डिवाइस की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं प्रेशर मेजरमेंट में manometer. Manometer ये क्या करामात करता है वो देखोगे। To measure, to measure, to measure pressure of, pressure of gas inside the container, inside the container. ये क्या मेज़र करता है? To measure pressure of gas inside the container. Container के इनसाइड प्रेशर मेज़र करता है। इसके दो तरीके से डायग्राम बना सकते हैं। तो एक फर्स्ट डायग्राम हम बनाते हैं, एक कंटेनर ले लीजिए गैस से भरा हुआ, गैस मॉलिक्यूल से भरा हुआ कंटेनर ले लीजिए। ये गैस मॉलिक्यूल से, ठीक है। और कंटेनर में जैसे ही आपने गैस ले ली तो आप यहाँ होल करके you type नलिका जोड़ दीजिए। होल कर दिया और you type आप नलिका जोड़ दीजिए, ठीक है। You type नलिका आपने जोड़ दी है, ये गैस हो गई। और इसमें ही आप मरकरी भरो, भरोगे, इसमें भी मरकरी भरोगे, ठीक है। मरकरी भर दिए। जैसे ही आप होल करोगे और जैसे ही आपके प-, जो गैस है, गैस मॉलिक्यूल्स हैं, ये बहुत सारे जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं जो अनिश्चित दिशा में किसी भी वेलोसिटी से गति करते हैं, तो वो इस होल से इस तरफ आ जाएंगे। और एक इस फ्लूइड पे जो आपके पास एच जी है, एच जी का जो फ्लूइड है, मरकरी का जो फ्लूइड है, उस पर एक प्रेशर क्रिएट करेंगे इस डायरेक्शन में, जो होगा पी गैस, क्योंकि यहाँ पर गैस मॉलिक्यूल है तो यहाँ पर गैस का प्रेशर कैल गैस मॉलिक्यूल यहाँ प्रेशर बनाएंगे, ठीक है। जैसे ही आप गैस, गैस के प्रेशर, प्रेशर बनाएंगे तो ये फ्लूइड आगे जाएगा, ये, ये आगे जाएगा और ये आगे जाएगा, यहाँ से आगे आगे जाता हुआ यहाँ वाला फ्लूइड यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, इस जगह पर आ जाएगा, ठीक है। इस जगह पर आने पर फ्लूइड जो हम पहले ले रहे थे कि गैस मॉलिक्यूल है नहीं, होल नहीं किया, तो यहाँ इस पॉइंट का प्रेशर बराबर था, इस पॉइंट का और इस पॉइंट का। इसको मैं ए कह दूँ, इसको बी कह दूँ। जब गैस मॉलिक्यूल आए तो जब भी प्रेशर बराबर लें तो ये एक्स डायरेक्शन ऊपर चला गया, ठीक है। एक्स डायरेक्शन ऊपर चला गया तो इसको ओपन कर दीजिए ऊपर, क्योंकि एटमॉस्फेयर प्रेशर यहाँ पर क्रिएट होगा, तो इसको ओपन कर दीजिए। चाहे आप क्लोज कीजिए या फिर क्लोज मत करते, क्लोज करोगे तो पी नोट जीरो हो जाएगा, ओपन करोगे तो पी नोट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो गैस का प्रेशर कितना होगा, जो यहाँ पर पी ए बराबर पी बी होगा, यहाँ पर होगा पी गैस बराबर P naught plus rho g H. H यानी एक्स लिया है मैंने यहाँ पर, यहाँ एच ले लेता हूँ, ये एच हाइट ऊपर चढ़ जाए, चला जाएगा, तो यहाँ नीचे आने पर इस पॉइंट से, इस पॉइंट से नीचे आने पर जो प्रेशर है वो बढ़ेगा, रो जी एच प्रेशर बढ़ेगा, तो गैस का प्रेशर इतना आ जाएगा अपने पास, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक नोट लगा के लिख दीजिए कि this U tube, this U tube of manometer, of manometer contains, contains क्या कंटेन करेगी, मरकरी। क्या कंटेन करेगी, मरकरी कंटेन करेगी, ठीक है। और जैसे ही आप इस पी नोट को इस तरफ ले जाओगे, P gas minus P naught बराबर रो जी एच, इसको इस तरफ ले जाओगे तो ये प्रेशर हमने पहले भी देखा था, ये क्या होता है, गोज प्रेशर, गोज प्रेशर, ठीक है। ये था गोज प्रेशर, ये थी अपनी manometer. तो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, इसको लिख दीजिए आप।
एक सवाल देखते हैं यूट्यूब का, यूट्यूब प्रॉब्लम का एक सवाल देखते हैं। ये कौन सी प्रॉब्लम हुई? यूट्यूब प्रॉब्लम, यूट्यूब प्रॉब्लम का एक सवाल देखते हैं, ठीक है। तो इस सवाल में क्या कह रहा है कि इस यूट्यूब में, इस यूट्यूब में अपने ने एक गैस भर दी है जिस, जिसकी डेंसिटी टू रो है। इसमें जो गैस भरी गई है जिसकी डेंसिटी रो, रो है, ठीक है। अगर आप देखोगे इस सवाल में तो जैसे ही, जैसे टू रो और रो डेंसिटी के जो लिक्विड्स हैं इसमें भरे गए हैं, तो ये क्या करेगा, इक्विलिब्रियम में आने के लिए ये ज़्यादा भारी है क्योंकि इस ज़्यादा डेंस है, ये टू रो रो से ज़्यादा डेंस है। कितना डेंस है? दो गुना ज़्यादा डेंस है। तो ये क्या करेगा, एक्स नीचे आने की कोशिश करेगा, मुझे नहीं पता कितना एक्स, उतना आने की कोशिश करेगा, ठीक है। और जैसे ही ये एक्स नीचे आएगा तो ये प्रत्येक पॉइंट एक्स ऊपर जाने की कोशिश करेगा, तो यहाँ पर ये एक्स ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो एक सिमिलर डायग्राम बनाने की कोशिश करें इस यूट्यूब का, तो ये आपके पास ये हो जाएगा। सिमिलर यूट्यूब का डायग्राम बनाने की कोशिश करें तो ये आपके पास ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्स नीचे आ जाएगा, जो ये आपके पास लिक्विड है, ये कितनी हो जाएगी दूरी, ये एक्स नीचे आ गया तो ये टोटल एल था, तो एल में से एक्स, ये एक्स एल में से घट जाएगा, तो ये लिक्विड कितना हो जाएगा, एल माइनस एक्स, ठीक है। और ये ऊपर चढ़ जाएगा लिक्विड, जो भी लिक्विड है अपने पास ये ऊपर चढ़ जाएगा, एक्स ऊपर चढ़ जाएगा ये, ठीक है। तो ये जो आपके पास डिस्टेंस हो जाएगी एल प्लस एक्स, क्या हो जाएगी, एल प्लस एक्स, ओके। तो इसमें क्या होगा, जो डेंसिटी है टू रो हो जाएगी और यहाँ पर रो हो जाएगी। तो अब एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना लीजिए जहाँ पर हमें प्रेशर सेम करना है। तो आप कहोगे कि ये इस लिक्विड की बाउंड्री ये, इस लिक्विड की बाउंड्री ये, तो दो अलग-अलग डेंसिटी के लिक्विड है, तो अपन एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाकर प्रेशर कैसे समान कर सकते हैं। तो इसमें प्रेशर समान करने का सिर्फ इतना सा मीन है कि आप हॉरिजॉन्टल के दोनों तरफ कोई भी, कोई भी अपने पास प्रेशर लग नहीं रहा, तो ये न तो ऊपर जा रहा न नीचे आ रहा। तो इन दोनों पॉइंट पर जो मैं पी ए बोलूँ, इसको पी ए बोलूँ और इसको पी बी बोलूँ, तो क्या होगा, बराबर होगा। एक बार फिर से समझोगे कि जैसे ही मैंने इसमें टू रो का रो का एक अन्य एक अलग-अलग डेंसिटी का मैंने लिक्विड भरा है, तो ये भारी लिक्विड होने के कारण ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन लगेगा, तो ये एक्स नीचे आने की कोशिश करेगा, मुझे नहीं पता एक्स कितना है, ये एक्स ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगा, मुझे नहीं पता ये एक्स कितना है, तो ये क्या करेगा कि इक्विलिब्रियम में आने की कोशिश करेगा। तो इक्विलिब्रियम में आने के लिए ये टू रो वाला लिक्विड एक्स नीचे चले जाएगा और ये वाला एक्स ऊपर जाएगा। तो जैसे ही एक्स नीचे चला गया, इस डायग्राम में एक्स नीचे आ गया और एक्स ऊपर चला गया, तो यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लेवल बनाने में कोई समस्या नहीं है, क्योंकि जिन्हों ये एक्स नीचे आके एक्स ऊपर जाके अपना इक्विलिब्रियम सेट कर लिया। और यहाँ पर एक मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई, तो जहाँ पर दोनों तरफ न तो यहाँ ऊपर जा रहा है, ये ना यहाँ ना नहीं यहाँ से नीचे आ रहा है, ठीक है। तो अपन प्रेशर दोनों पॉइंट पर बराबर कह देंगे, ठीक है। तो पी ए बराबर पी बी, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रेशर लगेगा इस पे पी नोट, तो P naught plus rho two rho, ये क्या है, कितने का है, टू रो, टू रो और हाइट एल माइनस एक्स, ठीक है, बराबर P naught plus rho g L plus x. ये height L plus x, L minus x हो गई, ये एल प्लस एक्स हो गई, ये हो गई एल प्लस एक्स और ये हो गई L minus x. P, P B को अपन लिखेंगे तो यहाँ पर आपके पास पी नोट लग रहा होगा प्रेशर ऊपर का, तो रो जी और ये हाइट लिखेंगे, इस यहाँ से इसके बीच की डिस्टेंस एल प्लस एक्स, ठीक है। तो L plus x L minus x हो जाएगी। तो हम दोनों को प्रेशर को यहाँ से काट दें, जो कट रहा है वो काट देंगे, कैंसिल कर देंगे, ये कैंसिल हो गया ये इससे, तो two rho g L minus x बराबर rho g L plus x, ठीक है। रो जी से रो जी कैंसिल हो गया, टू एल माइनस एक्स बराबर एल प्लस एक्स, ठीक है। अब two L minus two x और एल प्लस एक्स, तो यहाँ आ जाइए, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, इस तरफ गया है, ये हो जाएगा एल, क्योंकि यहाँ जाने पर माइनस होगा, ये, ये एल इस तरफ से एल, ये इस तरफ आएगा थ्री एक्स, तो एल बाई थ्री बराबर एक्स, ये इसका आंसर हो गया। एक बार फिर से समझ लीजिए इस क्वेश्चन को।
ये अलग-अलग डेंसिटी के दो अलग-अलग लिक्विड हमने भरे हैं, ठीक है। तो ये ग्रेविटेशनल एक्सेलेरेशन लगेगा क्योंकि अलग-अलग डेंसिटी है, तो ये नीचे आने की कोशिश करेगा, ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा, तो ये नीचे आने की कोशिश करेगा, तो ये x नीचे आ गया, ये x ऊपर चला गया, तो ये इक्विलिब्रियम सेट हो गया। एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना ली जहाँ पर पी ए बराबर पी बी होगा। जो यहाँ पर जो x नीचे आया तो ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस क्या होगी, L हो गई, तो ये x घट जाएगा तो L minus x आ जाएगा, और ये x, ये जो x है ये ऊपर चला गया, तो जो यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस थी वो L थी, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस L थी, ठीक है। तो ये x ऊपर चला गया तो L plus x आपके पास हो गया, तो यहाँ पर दोनों पे प्रेशर बराबर होगा, तो यहाँ पर horizontal pressure P naught plus two, two rho g L minus x हो गया, यहाँ पर P plus rho g L plus x हो गया, और दोनों को कैलकुलेट करोगे, दोनों साइड से कैलकुलेशन करोगे तो x की वैल्यू आपके पास x बराबर L by three आ जाएगी। इसको लिख लीजिए आप, मैं मिटोने जा रहा हूँ अब। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं जिसमें एक U TUBE है आपके पास, यहाँ पर जो लेफ्ट में है वो एच वन ऊपर लिक्विड चढ़ा है और राइट में लिक्विड एच टू चढ़ा है, ये इक्विलिब्रियम में सेट है, और यहाँ पर ए एक्सेलेरेशन इसे दिया गया है, इसको ए एक्सेलेरेशन दिया गया है, तो H one minus H one minus H two आपको निकालना है। तो आप H one minus H two कैसे निकालोगे, तो इक्विलिब्रियम में है तो एक हॉरिजॉन्टल सरफेस ले लीजिए जहाँ पर आप कह सको कि वहाँ प्रेशर बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्रेशर पी बी बराबर पी सी कह सकते हो, पी बी बराबर पी सी, प्रेशर कितना हो जाएगा H one rho g plus P naught बराबर P naught into H two rho g, P naught से पी नोट कैंसिल, ठीक है। और आपके पास प्रेशर कितना हो जाएगा, प्रेशर कितना हो जाएगा, प्रेशर में अंतर देख लीजिए कितना हो जाएगा, delta P P one minus P two, यहाँ का जो प्रेशर होगा और इसमें अंतर देख लीजिए, क्योंकि इसमें एक्सेलेरेशन दे, दे रखा है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल पर प्रेशर बराबर हो। तो अब अंतर देख लीजिए प्रेशर का, ये गलत लिख दिया मैंने, जो प्रेशर का अंतर देखना है यहाँ पर अपने को, ठीक है। प्रेशर का अंतर देखोगे तो यहाँ पर डेल्टा पी बराबर P one H one rho g plus P naught minus P naught plus minus P naught H two rho g. ये तो अपने को पता है कैसे आया कि यहाँ पर प्रेशर लगेगा पी नॉट, यहाँ पर प्रेशर लगेगा पी नॉट, ठीक है। तो पी नॉट प्लस यहाँ आने पर, बी पॉइंट पर आने पर, या वन पॉइंट कह दीजिए यहाँ पर, इसको टू पॉइंट कह दीजिए, वन पॉइंट पर आने पर जो प्रेशर होगा पी नॉट प्लस हाइट के साथ जो प्रेशर बढ़ेगा, अपने पास हाइट के साथ प्रेशर बढ़ेगा H one rho g, height के साथ जो प्रेशर बढ़ेगा P naught plus H one rho g, और यहाँ पर जो हाइट के साथ प्रेशर बढ़ेगा एच टू रो जी, ठीक है, ये हो जाएगा। तो पी नॉट से पी नॉट आपके पास कैंसिल, तो डेल्टा पी हो जाएगा H one minus H two rho g, ठीक है। फोर्स निकालना चाहें अपन, फोर्स निकालना चाहें तो प्रेशर इनटू एरिया आपके पास फोर्स हो जाएगा। तो प्रेशर क्या हो गया, H one minus H two rho g और एरिया इनटू ए, ये आपके पास हो गया। और ये आ, जो फोर्स है, जो एक्सीलेशन देने पर आएगा फोर्स, उसके बराबर होगा। तो एक्सीलेशन देने पे कितना फोर्स आएगा वो और देख लीजिए। ये आ गया आपके पास फोर्स, जब आपने जो प्रेशर में चेंज आया जिसके कारण जो फोर्स क्रिएट हुआ वो फोर्स हो गया, और एक्सीलेशन के कारण कितना फोर्स आएगा वो और देख लीजिए, वो मैं यहाँ बता रहा हूँ। तो क्या आएगा, एफ बराबर एम ए, एम बराबर rho V density into volume into A, density rho A area, वेलो वॉल्यूम का क्या लिखेंगे, एरिया इंटू डी डिस्टेंस, ये डी डिस्टेंस ले ली मैंने, डी डिस्टेंस, तो ये टू डी है, ये वन डी है, तो ये थ्री डी में ही आपके पास वॉल्यूम हो जाता है। ये अपने क्वांटिटी जो फिजिकल क्वांटिटी है वॉल्यूम की वो फुल फुलफिल करती है इनटू ए, तो ये आपके पास एफ हो गया। इन दोनों फोर्स को इक्वेट कर दीजिए, इक्वेट कर दीजिए, मैं यहाँ इक्वेट कर रहा हूँ दोनों फोर्स को, H one minus H two rho g A बराबर रो ए डी ए, तो ए से ए कैंसिल आपके पास, रो से रो कैंसिल आपके पास, तो H one minus H two D A upon g, ये आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये आपके पास आंसर आ आएगा। फिर से समझ लीजिए, एक ये, ये आपके पास क्या है, एक U TUBE है जिस इक्विलिब्रियम में, कित-, किस में ये इक्विलिब्रियम में है, ये किसमें, इक्विलिब्रियम में। लेफ्ट साइड ये लिक्विड एच हाइट ऊपर गया है, right side liquid H two height ऊपर गया है, तो H one minus H two निकालना है। तो मैंने सबसे पहले जो फोर्स बनाया है वो प्रेशर के चेंजमेंट से बनाया है। यहाँ पर पॉइंट ए ले लिया, यहाँ पर पॉइंट दो ले लिया, तो यहाँ दोनों प्रेशर बराबर नहीं हो सकते क्योंकि इसको ए एक्सेलेरेशन दे रखा है, तो यहाँ पर प्रेशर बराबर नहीं हो सकते। तो प्रेशर का अंतर देख लेते हैं। तो प्रेशर का अंतर देखा तो यहाँ पर प्रेशर पी नॉट और हाइट के साथ प्रेशर बढ़ा एच वन रो जी, तो P, P naught plus H one rho g minus P naught, यहाँ तो फिर माइनस पी टू करा, तो यहाँ पर करा तो पी नॉट जो ऊपर का प्रेशर है और हाइट के साथ यहाँ पर प्रेशर बढ़ेगा, इस पॉइंट पर दो बिंदु, दो नंबर बिंदु आने पर प्रेशर बढ़ेगा, तो एच टू रो जी यहाँ पर हो जाएगा। तो H one minus H two ले रो जी अपने पास कॉमन ले लेंगे और एरिया से मल्टीप्लाई करने पे यहाँ पर फोर्स आ जाएगा। और सेकंड जो एक्सेलेरेशन आया उससे जो फोर्स क्रिएट होगा एफ बराबर एम ए, एम को क्या करेंगे density into volume into A, F बराबर रो और वॉल्यूम को क्या लिखेंगे एरिया इंटू डिस्टेंस, तो ए डी ए, ठीक है। तो ये आपके पास जो एक्सेलेरेशन दिया है उसके कारण फोर्स आ जाएगा। दोनों को आप इक्वेट कर दोगे, यहाँ पर H one minus H two rho g A rho A D A, तो ठीक है। तो H one minus H two जो कटा है वो काट देंगे, तो डी डी जो डिस्टेंस है एक नंबर पॉइंट से दो नंबर पॉइंट के बीच अपॉन ये एक्सेलेरेशन हो गया, जो इसको एक्सेलेरेशन दिया ये ग्रेविटेशन एक्सेलेरेशन हो गया, ये आपके पास आंसर आ गया। अब मैं इसे मिटोने जा रहा हूँ, ठीक है।